दोस्टों नमस्कार सलाम है जैसा की मैं आज कई दिन के बाद आपके सामने आया हूं जो करांग था वह यह था कि मैं अपनी लीगल कारवाई को अंजाम दे रहा था और यह दूसे आप कि हो अध्याद्र में राप पोलिस को कंपलेंट देते हो और पुलिस इसमें कोई कारवाई में करती घお願いします जब आप लासा अपिसर्स को कंपलेंट देते हो कि वह उसके अपने ग्रीवेंस को बताते हो और उसके बावजूद को और यह यह सलो मोर्ड में चलती है और जनाब पर लीगल चीज को भी इलीगल बना दिया जाता है जैसा के सीमा हैदर ने पूरी दुनिया के सामने लाइव जो फरजी मैरिज एनिवर्सरी 12-3-2024 को मनाई थी और पूरी दुनिया को यह बताने की गोशिस करी थी के जी मैं महा जोटी हूँ मेरे कोई स्टैंड नहीं है कभी मैं कुछ बोलती हूँ कभी मैं कुछ बोलती हूँ तो हमने उस पर बहुत बड़ा लीगल एक्सल लिया है और आपको जानकर यह प्रसंता होगी कि वह हमने चीज को इल्लीगल बना दिया जाए और उसमें कानून के कुछ मानने वाले लोग भी सामिल हो और दुनिया की आखों में धूल जोकती जाए और जूट को सच बना दिया जाए उन हालात में हमारे कानून में क्या प्रोविजन दियावा है और उसमें क्या हो सकता है हमारे भार के हां ड कंडर हमने ऐङ जो केस फाइल कि हो गुलाम हैधर की तरफ से फाइव किया है और मेरे थुखार हुआ है और दो सना देगक है सेमा है मेरने सॉचिन मिना पार्टे बनाया है उसने अंदर हम हुआ हमने उस पंडचे को भी पार्टी बनाना जिसने फर्जी फेरे कि वह सेँदके और हमने उन तमाम ब्रातिय पार और अपने आप को उस प्रोग्राम में सामिल हुए थे अपने आपको प्राती कह रहे थे उन सब को भी खेस में पार्टी आया हमने सब के उपर मुखतमा फाइल किया है क्या मुखतमा फाइल किया है वह मैं आपको बता देता हूँ कि हमने है कि सूट फॉर डेकलेरेशन अंडर सेक्षन थर्टी फॉर और सपेस्टिफिक रिलीफ एक्ट 1963 के तहट हमने जो इन्होंने फर्जी शादी की है उसको कानून की नजरों में हमने चेलेंज किया है और हमने कहा है कि जो सफ डिकलेर मैरिंज फर्जी मैरिंज 12-3-2023 को सीमार और सचीन के बीच में प्रिंट मीडिया इलेक्टोनिक मीडिया और सोचल मीडिया के सामने जो ड्रामा किया गया वो बिलकुल नल एंड वाइड है और वो इसी भी तरीके से कानून की नजरों में माने तर नहीं है वो जो इन्होंने 12-3 को जो मैरिंज का एक फर्जी ड्रामा किया है उस ड्रामे को हमने कोर्ट में चैलेंज किया है कि वह यह बिल्कुल फर्जी है उसके अलावा दो नंबर पर हमने कहा है कि सीमा हैदर और सचिन मीना जिनोंने अपनी फर्जी मैरिज को रिवाइज करते हैं 12-3-2024 को सोसल मीडिया और ब्रेंट मीडिया के सामने कहा है और जो सालिबरसन मनाया है वो कानून की नजरों में बि उसको हमने चैलेंज किया कि वो बिल्कुल इलीगल है इसके अलावा हमने जो तीसरी बात को चैलेंज किया है वो यह है कि सीमा हैदर जो गुलाम हैदर की वाइफ है उसका कोई भी तलाक कानूनी रूप से ना पकिसान में हुआ है और ना भरत में हुआ है और वो अभी तला कि उसके अलावा जो हमने कि एक और बात को चैलेंज किया है कि वहीं जो सीमा और सचिन ने सोसल मीडिया और इलेक्टोनिक मीडिया के सामने हिंदू धरम रिती रिवाज के दूसार वो अपने आपको दिखाने की कोशिस की है कि हम मैरेज करने जा रहे हैं वह कानून की जन्रल पब्लिक के अंदर वह कानून की नजर में नल एंड वाइड है यानि कि वह गैर कानूनी है यानि सीमा ने व्हारत तीन को जो फरजी अनिवरस्टी दिखाई है वह विल्कुल फरजी है और वह कानून की नजर में गैर कानूनी है यह हमिंने कि रखा अगला अगला है वह कि आपको कहती है कि मैंने सनातन धर्म को अपना लिया है तो हमने कौट के चलिये से कि ये किया है तक हमेज़ सीमा आज तक बी मौमढन के मौमढन है और उसने कोई भी ध्रम- Budget न मुल सातव्च नहीं किया है अगर किया तो कोड में आके जवाब दें इसावित करेगा कि वो उसने कोई करौज़न नहीं किया है और वो सिरफ दिखावा कर रही है उसके अलावा हमने एक चीज को ओड और हमने च्छेलेंज किया है कि अगर इस सोबत से इस कमपनी से जो सीमा और सचीन एक साथ रह रहे हैं जो उनकी कमपनी इलिगल कमपनी है अगर उससे कोई ओलाध पैदा होती है तो वो कानून की नजरों में illicit child होगा यानि कि वो बच्चा जो सीमा और सचिन के आपस के किसी भी परकार के Northland से पैदा होगा और जो आपस की कंपनी से पैदा होगा वो कानून की निजर में एक तरह से वो नाजाइज उलाद होगा यह अपने कोर्ट में मांग रखी है और उसको प्रूव हम करेंगे उसके अलावा हमने यह भी कहा है कि जो डॉक्टर एपी सिंग जी जो मुझ बोले भाई बनते हैं उनका सोचल मीडिया के अंदर प्रिंट मीडिया के अंदर यह कहना कि सीमा सुचि कानून की नजर मं करने के लिए बॉक्ट कराने के लिए कहता यह पिलकुल गरत है कानून की नजर में नहीं है वह स्चिन मीना नहीं नहीं है और वह सचिन सीमा की वाई पर ऑ्रूप तो आकर प्रूख करें उसके अलावा हमने एक और इस मुकनमा के अंदर चेलेंज की है बात कि अगर गुलाम हैदर के बच्चों को किसी भी परकार की अड़ोप्सन डीड बनाई जाती है या अब से पहले बनाई है वो कानून की नजरों में जब तक गुलाम हैदर की सहमती उसमें ना ली जाए उसक अगर वो अड़ोप्सन डीड कोई पनाई गई है तो कानून की नजरों में वो एक तरीके से नल एंड वाइड है गया कानूनी है इस चुछ को भी हमने चलेंज किया है और इसके अलावा जो हमने और चलेंज की है कि जो पंदर जी आए थे जिन पंदर जी ने फ्रेरे अब वो टोटली जो है वो एक होसित जो उने किया है मीडिया के सामने वो टोटल नल एंड वाइड है वो गयर कानूनी है यह वी अपने उसको चैलेंज किया है इसके नावा जो इस प्रोग्राम में जितने भी वक्ती सामिल हुए है इस फर्जी मैरिज अनिवर्सरी में उस मैरिज अनिवर्सरी में जितने भी लोग सामिल हुए है एजे विटनेस सीमा और सचिन की जो फरजी साधी के जो गवाँ बनने की जिन्होंने कोसिस की है वो सारे गवाँ फरजी है वो सारे गवाँ जो वहाँ पर इकटे हुए वो इलीगल है कानून की नजरों में और हमने उनको भी डिकलेर किया कि आपका उस फरजी मैरिज के इस प्रकार हमने ने विए बत एक जो आपको बताई है इंको कोट में चैलंज किया है दुबारा स्फमें धोहरा दिता हुँ कि हमने जो इसमें चैलंज किया वो बारतीन दोहजारतेश को 12-3-2024 को सोरी हां 12-3-2023 को जो इन्होंने marriage को कहके marriage दिखाई है अपने आपकी वो गलत है और जो इन्होंने उसकी anniversary मनाई है 12-3-2024 को वो भी गयर कानूनी है उसको भी हमने इसकी marriage को हमने चलेंज किया है जो एक इती है 12-3-2023 को इसने marriage की थी नेपाल में हमने उस marriage को challenge कर दिया हमने इसकी marriage anniversary को challenge कर दिया हमने लिए इसके सप hablar कै यह और सकाइब तो हम ने उसके मैंने धिन्दू धर्म को भी चैलरण्ज कर दिया क्योंकि कानून की निजर में इसने कोई धर्म अभी तक नहीं है मुसलमान की दरा एंधर और उसके के लावर हमने पाद को चलेंज किया है अगर बच्चोब पर कार बनाया गया है यह यह जारा मन्धावन किया रहा है कोट चेल किया जा राक बिना कानून की को खोलो किये और पिना सहमती के खुलान हैद की हमने उनके ध्रम परिवर्तम को भी कोट फिर दुवारा इस केश को चैलेंज किया है और हमने इसके साथ साथ कि यह भी चैलेंज किया है हिंदू रीती रिवाज के अनुसार भी वह सब गलत है और हमने इसके अंदर जो लोग इखटे हुए है उनके जुन ने गवाँ बनने की कोशिस की है उनको भी हमने जो है वो नलन वाइट टिकलेर कराने के लिए यह के समने उनके उपक डाला है तो आप दोस्तों देखेंगे के हमने कोड दुआरा जो इनकी बारा तीन दोजार तेट को जो यह अपको मिया भीजी वर्जी बताने की कोसिश कर रहे हैं उस मेरेज को हमने चैलेंज कर दिया इस इस के मात्य ऑंद्र आरे लुटन कर दिया को पूरी दुनिया का मुर्ख को बनाने की कोशिश कर रहे हमने उन बच्चों के कनवरजन को चैलेंज कर दिया है हमने इस केस दुआरा जो पंड़जी ने गलत फेरे फिरवाए है उसको हमने चेलेंज कर दिया है जो वहाँ पर अपना आपको बराती बनाने की कोशिश कर रहे थे और उस प्रोग्राम में जो हम साविल हो रहे थे डांस कर रहे थे उन सब पर हमने मुखतमा फाइल किया है और यह चित्रा भी अनुबर किया गया यह सब फरजी है कारौन की नजरों में इलिगल है नल एंड वाइड है इसको हमको द्वारा प्रूब कर करेंगे और यह हमने के अधिया धन्यवाद आपकी चांदकारी के लिए मैंने आपको बता दिया है थैंक्यू अ और झातो वाइड है इसको हमे मैं प्रूब करेंगे नहीं सकत्वारा भी शिर्मेंटैने चाहे हैं आपको जोर हाज हición आपके बता झाली हो रहाख वो ना